तो बच्चों, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे DOE की तरफ से प्रोवाइड किए गए क्लास नाइन्थ के लिए mission mathematics question of the day की वर्कशीट को, जो कि 22 October 2024 डेट के लिए है। इससे पहले कि सभी वर्कशीट और असेसमेंट का सॉल्यूशन दोनों मीडियम में अपलोड है। कमेंट में लिंक मिलेगी, ओपन करके देख सकते हो दोनों मीडियम वाले। साथ में मिड टर्म पेपर का सॉल्यूशन देख सकते हो, दोनों शिफ्ट के मॉर्निंग एंड इवनिंग के ऑल सब्जेक्ट अपलोड हैं, कमेंट को चेक कर लो। ठीक है, तो आ जाओ सीधा क्वेश्चन पर। ओके,
तो क्वेश्चन पे आ जाओ। क्वेश्चन है factorise six x square minus thirteen x minus five. Six x square minus thirteen x minus five के गुणनखंड कीजिए। ऐसा क्वेश्चन पेपर में ज़रूर होता है, तो अच्छे समझो ताकि समझ में आ जाए। तो देखते हैं इसके सॉल्यूशन को। ओके, आंसर देखो, यहाँ पर क्वेश्चन लिखा गया है। सबसे पहला स्टेप क्या है, सबसे स्टार्टिंग का जो नंबर है सिक्स और सबसे लास्ट में जो है फाइव, इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, कितना आएगा थर्टी। ठीक है, दूसरा स्टेप क्या है, लास्ट में निशान देखो क्या है, माइनस माइनस, और बीच का नंबर कितना है थर्टीन, थर्टीन लिख लो। तो मतलब ये जो आपका थर्टी नंबर है, इसके दो ऐसे फैक्टर निकालो कि लास्ट का निशान देखते हैं माइनस है, तो माइनस करने पर बीच का नंबर थर्टीन है, थर्टीन आना चाहिए। अगर लास्ट में प्लस होता तो प्लस करने पर बीच का नंबर जो भी होगा उतना आना चाहिए। तो यहाँ पर आपका लास्ट में माइनस है, बीच में क्या है थर्टीन है, तो माइनस थर्टीन आना चाहिए। और थर्टी का ऐसा हमें फैक्टर निकालना है, तो फैक्टर क्या होगा फिफ्टीन इंटू टू, मल्टीप्लाई करोगे थर्टी आएगा, यानी पंद्रह को दो से गुणा करोगे तीस आएगा। और जब पंद्रह में से दो माइनस करने पर माइनस करोगे तो कितना मिलेगा आपको, बीच का नंबर तेरह मिलेगा। ठीक है, अब अगले स्टेप में स्टार्टिंग का सेम लिखा गया, माइनस सेम लगाया गया, थर्टीन को हटा देना है और थर्टीन किसके इक्वल हो रहा है फिफ्टीन माइनस टू, तो यहाँ पर ये नंबर लिख देंगे। लास्ट में फिर से एक्स माइनस फाइव सेम ऐसे लिख देंगे। ठीक है, फिर से देख लो, सब कुछ सेम लिखा गया है, थर्टीन को हटा दिया गया है। थर्टीन की जगह क्या लिखना है हमको, फिफ्टीन माइनस टू ब्रैकेट में लिखकर सेम पूरा नंबर निशान के साथ लिख दिया गया है। आगे देखो, सिक्स एक्स स्क्वायर सेम लिखेंगे, माइनस सेम लगाएंगे, एक्स का एक बार आप पंद्रह से मल्टीप्लाई करोगे और फिर से दूसरी बार दो से भी करोगे बारी बारी। तो सबसे पहले आप एक्स का पंद्रह से करोगे तो आएगा पंद्रह एक्स, फिर ये माइनस ये माइनस हो जाएगा प्लस, फिर से एक्स का दो से करोगे तो आएगा दो एक्स, फिर से लास्ट में माइनस पाँच सेम लिख दिया गया है। आगे देखो, ये दो दो का पेयर बना लो। अब इसमें कॉमन नंबर निकालना है। कॉमन नंबर का मतलब दोनों में वो नंबर होना चाहिए। यहाँ पर टू टर्म है, दो पद हैं, एक दो, दोनों में होना चाहिए। तो सबसे पहले अगर हम नंबर देखें तो क्या है इन दोनों में, तीन कॉमन करेंगे तो मतलब तीन के टेबल में छः भी आता है, पंद्रह भी आता है, इसलिए तीन कॉमन हुआ। उसके बाद में देखो दोनों में एक्स भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, तो एक्स भी कॉमन करेंगे, तो मतलब तीन एक्स कॉमन किया, ठीक है। अब तीन एक्स कॉमन किया तो जो पहला पद है सिक्स एक्स स्क्वायर, इससे डिवाइड कर लो, तो इसको लिख सकते हो six into x into x, और इसको लिख सकते हो थ्री इंटू एक्स। एक्स से एक्स कटेगा, थ्री टू जा सिक्स, मतलब टू एक्स मिलेगा आपको, तो यहाँ पर टू एक्स लिखा गया। फिर से सेम माइनस है तो माइनस लगा दिया गया। अगला नंबर पंद्रह एक्स है, फिर से लिखा, कॉमन नंबर से डिवाइड करते हैं, तीन एक्स से डिवाइड करेंगे तो एक्स से एक्स कटेगा, तीन पचे पंद्रह, पाँच आएगा, तो यहाँ पर फिर से पाँच लिखा गया, ठीक है। तो मतलब ये सॉल्व हुआ तो ये आ गया। अब आगे जो भी निशान है, प्लस है तो प्लस लगा देंगे, माइनस होगा तो माइनस। अब इन दोनों में कॉमन नंबर देखो, तो यहाँ पर x इसमें है, इसमें नहीं है, तो x कॉमन नहीं हो सकता। नंबर अगर हम कोई लें तो दोनों में कॉमन नंबर नहीं है, तो जहाँ पर ऐसी कंडीशन हो हमेशा एक कॉमन होता है, तो क्या लेंगे, एक, ठीक है। फिर से सेम एक कॉमन हुआ। अब दो एक्स है, इसको एक से डिवाइड करोगे तो दो एक्स आएगा, ठीक है, तो यहाँ लिखा गया। फिर से पाँच है, पाँच लिखा गया, फिर से कॉमन नंबर एक से डिवाइड करोगे तो पाँच आएगा, पाँच लिखा गया, ठीक है। इसमें कॉमन किया तो ये मिला, इसमें कॉमन किया तो ये मिला। अब ध्यान से देखो, दोनों ब्रैकेट में सेम नंबर आना चाहिए, तो समझ लेना आपने सही किया है। Two x minus five, two x minus five, यानी कि सेम है, मतलब यहाँ तक आपने राइट किया है। उसके बाद सेम ब्रैकेट वाला एक बार लिखोगे दो एक्स माइनस पाँच, और इसमें बाहर क्या थ्री एक्स, इसमें बाहर क्या प्लस एक, थ्री एक्स प्लस एक दूसरे ब्रैकेट में लिखना है, ठीक है। और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। इसी के साथ वर्कशीट कंप्लीट है। आई होप अच्छे समझ में आया होगा। फिर भी कहीं पर कोई डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.